नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश की 10 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनावों को लेकर तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन aparna yadav को लेकर चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि mulayam singh yadav की छोटी बहू उपचुनावों में अपनी किस्मत को आजमा सकती है। वो भारतीय जनता पार्टी की एक कार्यकर्ता हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने करहल विधानसभा सीट पर अनुजेश प्रताप सिंह का नाम आगे कर दिया है। अब ऐसे में चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि क्या aparna yadav भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा बनी रहेंगी या फिर सपा के ऑफर को स्वीकारते हुए सपा का दामन थामती हुई नजर आएंगी और करहल विधानसभा सीट से सपा के सिंबल से चुनाव लड़ेंगी। दरअसल चाचा shivpalyadav के जरिए संकेत दिया गया था कि aparna yadav की वापसी जल्द समाजवादी पार्टी में हो सकती है। उन्होंने कहा था कि अगर aparna yadav सपा में आती हैं तो बड़ी जिम्मेदारियां दी जाएंगी। अब ऐसे में करहल विधानसभा सीट उत्तर प्रदेश में अहम मानी जा रही है। यादव समुदाय बहुल्य सीट मानी जा रही है। लगभग डेढ़ लाख से अधिक यादव समुदाय यहां पर रहते हैं और ऐसे में यादव चेहरा ही akhileshyadav इस सीट पर उतारना चाहते हैं। akhileshyadav ने 2022 में विधानसभा चुनाव की ये सीट जीत कर तय कर दिया था कि ये सपा का गढ़ है। अब सपा के गढ़ को देखते हुए परिवार से ही akhileshyadav किसी को इस सीट पर उतारना चाहते हैं। अब ऐसे में चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि aparna yadav की वापसी जल्द सपा में हो सकती है अगर भारतीय जनता पार्टी aparna yadav को इन उपचुनावों में कोई भी सीट नहीं देती है तो। अब देखना होगा कि क्या aparna yadav कोई फैसला लेती हैं या फिर खामोश रहती हुई नजर आती हैं। क्या सपा के ऑफर को स्वीकार करेंगी या फिर नहीं, ये बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है, क्योंकि aparna yadav भारतीय जनता पार्टी में रहकर मात्र एक कार्यकर्ता की भूमिका अदा कर रही हैं और भारतीय जनता पार्टी ने ना ही सांसदी और ना ही विधायकी का कोई चुनाव उन्हें लड़ाया है। अब देखना होगा कि आखिरकार aparna yadav क्या फैसला लेंगी।